नमस्कार दोस्तों, UPSSSC पेट के इस विजेता बैच में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हम लोग आयोग द्वारा विभिन्न परीक्षाओं में विज्ञान के जो भी प्रश्न पूछे गए उन सभी को हल कर रहे हैं। इस क्रम में आज का वीडियो सातवां वीडियो है, इससे पहले छः वीडियो हो चुके हैं। यदि आपने उनको नहीं देखा तो प्लीज़ आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, आप उन्हें जरूर देखिए, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आने की संभावना सबसे अधिक है, क्योंकि science के बहुत ज़्यादा प्रश्न रिपीट हुए हैं। तो यदि आप कम से कम जो ढाई सौ तीन सौ प्रश्न आयोग ने खुद पूछे हैं उनको यदि आप तैयार कर ले जाते हैं तो आपके जो पांच प्रश्न पूछे जाने हैं वो उससे बच जाएंगे, ऐसा मेरा अनुमान है। ठीक है, तो चलिए आज के प्रश्नों को शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है कि सागर की गहराई को मापने के लिए कौन सा उपकरण इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, सागर की यदि हमें गहराई नापनी है तो हम उसे फैथोमीटर से मापते हैं। ठीक है, सागर की गहराई हम फैथोमीटर से मापते हैं। लेकिन यदि हम सागर के अंदर किसी पनडुब्बी में हैं और हमें बाहर का दृश्य देखना है तो हम पेरिस्कोप का प्रयोग करते हैं। ठीक है, सागर की गहराई नापने के लिए हम फैथोमीटर का प्रयोग करते हैं, फैथोमीटर। लेकिन यदि सागर के अंदर हम किसी पनडुब्बी में हैं, हमें बाहर के दृश्य को देखना है कि कोई जहाज़ आ नहीं रही है, कोई ऊपर कोई जहाज़ जा तो नहीं रही है, तो ये सब देखने के लिए हम पेरिस्कोप का प्रयोग करते हैं। जल के अंदर रहते हैं, बाहर की चीज़ें देखते हैं। बैरोमीटर के द्वारा हम क्या करते हैं, बैरोमीटर वायुमंडलीय दाब को मापते हैं और रेन गेज के द्वारा होने वाली वर्षा की मात्रा मापते हैं, कितनी बारिश आज हुई है। ठीक है, रेन गेज वर्षा मापने के लिए, पेरिस्कोप क्या है, इसके बाहर की वस्तुओं को देखने के लिए। ठीक है, अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि कार्नालाइट किस धातु का अयस्क है। ठीक है, कार्नालाइट जो है ये हमारे पोटेशियम धातु का अयस्क है। ठीक है, ये क्या है, पोटेशियम धातु का अयस्क है। एल्युमिनियम का क्या होता है, बॉक्साइट होता है। ठीक, एल्युमिनियम का अयस्क क्या होता है, बॉक्साइट होता है। मरकरी जो होता है, किसी भी चीज़ का अमलगम बनाना होता है तो उसके लिए मरकरी हमारा बेस एलिमेंट होता है। यूरेनियम एक क्या है, ये परमाणु बम बनाने के लिए जरूरी तत्व है। ठीक है, क्योंकि इसमें खुद ही विखंडन की क्षमता पाई जाती है। ठीक है, ये स्वतः विखंडित होते रहते हैं, तो इसलिए इनको इनको न्यूक्लियर बम बनाने में, ठीक है, या इनका सही उपयोग करके इनसे ऊर्जा उत्पन्न करने में इनका उपयोग किया जाता है। तो कार्नालाइट हो गया पोटेशियम धातु का अयस्क। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्न में से कौन में से प्लेग उपचार में कौन सी दवा दी जाती है। ठीक है, प्लेग जो होता है ये जो पिस्सू होते हैं, ठीक है, पिस्सू छोटे छोटे पिस्सू पिस्सू होते हैं, चूहे के चूहे के बालों में पाए जाते हैं पिस्सू, उनमें प्लेग के बैक्टीरिया होते हैं। ठीक है, उसी के द्वारा प्लेग फैलता है। इस पे इसकी रोकथाम करने के लिए, ठीक है, इनकी रोकथाम करने के लिए हम स्ट्रेप्टोमाइसिन स्ट्रेप्टोमाइसिन दवाई का प्रयोग करते हैं। ठीक है, ये एक बैक्टीरियल बीमारी है, इसको और इसकी रोकथाम के लिए, इसके उपचार के लिए हम स्ट्रेप्टोमाइसिन का प्रयोग करते हैं, ठीक है। एस्पिरिन का प्रयोग हम लोग करते हैं जब यदि हमें हार्ट अटैक आया होता है, हमें अपने ब्लड को पतला करना होता है तो एस्पिरिन का प्रयोग करते हैं। एड्रेनलिन जो है एक हार्मोन है जिसे लड़ो या उड़ो उड़ो हार्मोन कहा जाता है, ठीक है। एड्रेनलिन क्या, लड़ो या उड़ो हार्मोन, ये खतरा देखते हैं आपको या तो लड़ाई के लिए उत्तेजित करेगा या तो फिर भागने के लिए प्रेरित करेगा, ठीक है। तो एड्रेनलिन हो जाता है। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्न में से कौन सा बैक्टीरिया जनित रोग नहीं है, ठीक है। इनमें से जो ऊपर के आपको तीन दिख रहे हैं, टाइफाइड, ठीक है, बैक्टीरिया जनित रोग है, ठीक है। प्लेग जो है अभी हमने देखा पिस्सू से होता है, बैक्टीरिया बैक्टीरिया जनित रोग है। डिप्थीरिया भी क्या है, एक बैक्टीरिया जनित रोग है। लेकिन दमा दमा ये बैक्टीरिया जनित रोग नहीं है, स्पोर के द्वारा होता है। हमारे लंग्स के अंदर जब ये स्पोर चले जाते हैं तो लंग की जो एल्वियोलाई होती है वो संकुचित हो जाती है, हमें सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। दमा क्या है, यह बैक्टीरिया जनित रोग नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं कि किस रंग के प्रकाश की तरंगदैर्ध्य सबसे कम होती है, ठीक है। किस रंग के प्रकाश की तरंगदैर्ध्य सबसे कम होती है? देखिए तरंगदैर्ध्य जो सबसे ज़्यादा होती है वो होती है हमारे लाल की, ठीक है। ये प्रश्न कई बार हम लोगों ने डिस्कस किया। लाल रंग की तरंगदैर्ध्य सबसे ज़्यादा होती है और बैंगनी रंग की तरंगदैर्ध्य सबसे कम होती है, ठीक है। इसी प्रकार अगर तरंगदैर्ध्य जिसका ज़्यादा है उसकी क्या होती है, आवृत्ति कम होती है, तो लाल रंग की आवृत्ति जो होती है सबसे कम होती है और बैंगनी रंग की आवृत्ति सबसे अधिक होती है, ठीक है। तो जिसका तरंगदैर्ध्य ज़्यादा होता है, जैसे लाल का ज़्यादा है तो लाल रंग का जो प्रकीर्णन होगा वो सबसे कम होगा, ठीक है, और बैंगनी रंग का प्रकीर्णन सबसे ज़्यादा होगा। प्रकीर्णन की वजह से हमें आकाश नीला दिखाई पड़ता है, समुद्र का पानी नीला दिखाई पड़ता है, और सूर्य जब उगता है या डूबने वाला होता है तो उसमें लाल दिखाई पड़ता है, प्रकीर्णन की घटना के कारण होता है, ठीक है। ये सभी प्रश्न मैंने यहाँ कवर किया। दोस्तों यदि आपको पॉलिटी पढ़नी है, ठीक है, तो आप ब्रजेश सर की पॉलिटी एक बार ज़रूर पढ़ें। उन्होंने बहुत ही कम लेक्चर में पूरी पॉलिटी बहुत ही अच्छे तरीके से कवर की है। तो एक बार प्लेलिस्ट में जाकर उनके वीडियो को आप जरूर देखिएगा। पचास से पचपन वीडियो में उन्होंने पॉलिटी पढ़ाई है, लगभग पच्चीस घंटे टोटल। आप पच्चीस घंटे में अपनी पूरी पॉलिटी खत्म कर सकते हैं, आपको पीडीएफ नोट्स भी वहाँ मिल जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं कि हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया, ठीक है। हाइड्रोजन बम की अगर बात करें तो एडवर्ड टेलर ने हाइड्रोजन बम का आविष्कार किया, ठीक है। एडवर्ड टेलर ने किसका किया है, हाइड्रोजन बम का आविष्कार किया है। ऐसे याद कर लो, हाइड्रोजन बम बना के उन्होंने केवल एक टेलर दिया था एडवर्ड टेलर ने, उसके बाद और बड़े बड़े बम बनाए गए, ठीक है। तो एडवर्ड टेलर ने हाइड्रोजन बम का आविष्कार किया था। अगला प्रश्न है कि वयस्क वयस्क बिल्ली होगा, ठीक है, वयस्क बिल्ली के कुल कितने दांत होते हैं? यदि कोई बिल्ली वयस्क है तो उसके मुंह में कुल तीस दांत होते हैं। अच्छा, अगर मनुष्य वयस्क है तो उसके मुंह में कितने होते हैं? बत्तीस दांत। वयस्क की बात करूं, जब वो छोटा होता है तो उसके मुंह में बीस दांत होते हैं। मनुष्य के दांतों का मैंने फार्मूला भी आपको बताया था, ठीक है। अगर वयस्क है तो इक्कीस तेईस, अगर बच्चा है, ठीक है, तो इक्कीस जीरो दो, इसमें प्रीमोलर नहीं पाया जाता, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। अगला है कि कौन सी धातु ताप का अच्छा सुचालक है परंतु बिजली का बुरा, ठीक है। कौन सी ऐसी धातु जिससे ताप तो चला जाता है लेकिन बिजली नहीं। आप जो प्रेस करते हैं तो प्रेस के जो तार जहाँ लिपटे होते हैं अंदर, जब आप फिलामेंट खोलेंगे तो जो नाइक्रोम के तार जो लिपटे हैं वो अभ्रक पे लिपटे होते हैं, उससे उष्मा तो चली जाती है लेकिन बिजली इधर उधर नहीं जाती, हमें करंट नहीं लगता। तो ठीक है, तो वो कहा होता है अभ्रक होता है। अभ्रक एक ऐसी मतलब ऐसी धातु है, अभ्रक एक ऐसी धातु है जिससे होकर उष्मा तो चली जाती है लेकिन बिजली नहीं जाती है, तो अभ्रक है, ठीक है। अगर बात करें बिजली क्या मतलब बिजली का सबसे अच्छा चालक क्या है विद्युत का, तो चांदी होता है, ठीक है। चांदी विद्युत का सबसे अच्छा चालक होता है, लेकिन अभ्रक जो होता है सबसे बुरा चालक होता है, लेकिन ये उष्मा का बहुत अच्छा चालक होता है, ठीक है, उष्मा का बहुत अच्छा चालक होता है। दोस्तों आपसे निवेदन है, यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ अपने दोस्तों में आप इसे शेयर कीजिएगा, और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है, और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। बर्तन बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस मिश्र धातु का उपयोग नहीं किया जाता? तो कहना नहीं किया जाता भाई, सोल्डर, सोल्डर का उपयोग आप कहाँ करते हैं? आप दो तारों को जोड़ने के लिए करते हैं। जब आप रेडियो बना रहे होते हैं या आप मोबाइल बनवाने जाते हैं तो वहाँ सोल्डर होता है, उससे गला के अपने आपके तारों को जोड़ने में उसका उपयोग किया जाता है, ठीक है, सोल्डर के लिए किया जाता है। जबकि पीतल, ड्यूरेलुमिन और जर्मन सिल्वर, इन सब का प्रयोग बर्तन बनाने के लिए किया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। अगला है कि निम्न में से कौन सा अग्र मस्तिष्क का हिस्सा नहीं है, ठीक है, अग्र मस्तिष्क का हिस्सा नहीं है, ठीक है। तो हमारा जो मेडुला है, ठीक है, हमारा जो ये मेडुला है ये अग्र मस्तिष्क का हिस्सा नहीं है, ठीक है, ये अधिवृक्क का हिस्सा है, अधिवृक्क का हिस्सा है। बाकी सेरिब्रम, थैलेमस और हाइपोथैलेमस ये सब क्या है, हमारे अग्र मस्तिष्क के हिस्से हैं। ये क्या है, अधिवृक्क का हिस्सा है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो जो दलहन वाली संस्था है ये, अगर हम बात करें दाल सबसे ज़्यादा पैदा होता है मध्य प्रदेश भोपाल में, ठीक, लेकिन दलहन वाली जो संस्था है ये कानपुर में है, ठीक। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में है, कटक में चावल का है और शिमला में आलू का है, ठीक है। कटक में आपका चावल का है, शिमला में आलू का है, कानपुर में क्या है, कानपुर में दलहन का है, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि इथेनॉल की कैलोरिक वैल्यू कितनी होती है, किलो जूल प्रति ग्राम में, ठीक है, किलो जूल प्रति ग्राम, ग्राम में कैलोरी वैल्यू कितनी होती है, ये होती है हमारी तीस, ठीक है, तीस कैलोरी मिलती है। हमें चावल से कितना मिलता था प्रति ग्राम, चार, ठीक है, मतलब कार्बोहाइड्रेट से चार मिलता था, प्रोटीन से हमें चार मिलता था, ठीक है, नाइन पॉइंट फाइव के आसपास हमें मिलता था, नाइन पॉइंट होगा ये, नाइन पॉइंट फाइव के आसपास हमें मिलता था, साढ़े नौ पर किलो जूल पर ग्राम के आसपास फैट से मिलता था। लेकिन जो आदमी दारू पीता है, ठीक है, दारू पीने के बाद एक ग्राम से उसे तीस किलो जूल पर ग्राम के हिसाब से उसे ऊर्जा मिलती है। इसलिए ये उसी समय अपने आप को प्रधानमंत्री समझने लगते हैं, ठीक है, दारू पीने को, क्योंकि इतनी एनर्जी जा रही है। एक ग्राम एक ग्राम दारू से तीस किलो जूल एनर्जी इसके शरीर में जा रही है, तो फिर बड़ी बड़ी बातें तो करेगा ही, ठीक है। तो अगला प्रश्न देखते हैं कि किण्वन प्रक्रिया द्वारा उत्पादित पहला विटामिन कौन सा है? तो किण्वन प्रक्रिया द्वारा जो विटामिन उत्पादित होता है वो हमारा विटामिन सी है, ठीक है। किण्वन प्रक्रिया द्वारा विटामिन सी। और विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? रेटिनॉल। विटामिन बी जो होता है थायमीन, बी वन जो होता है थायमीन होता है। विटामिन डी का कैल्सीफेरॉल होता है। लेकिन किण्वन प्रक्रिया के द्वारा हम विटामिन सी को उत्पादित करते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखें हम लोग कि निम्न में से कौन सा भ्रूण पोषीय बीज नहीं है, ठीक है। भ्रूण पोषीय में तो जिसमें भ्रूण पाया जाए, तो अगर हम किस, हर किसी, किसी भी दाल को देखें, ठीक है, आप चना देखिए, मटर देखिए, मूंग देखिए, जो भी दाल देखेंगे आप उनको भिगो दीजिए, फिर दो फाल में ऐसे अलग हो जाते हैं, ठीक है, उनको फाड़ेंगे तो अलग हो जाएंगे। लेकिन यदि आप चावल को कितने दिन तक भिगो दीजिए, ये ऐसे ऐसे फूल के बड़ा हो जाएगा, लेकिन ये दो फाल में नहीं हुआ। जिनमें दो फाल नहीं होता उनमें भ्रूण पाया जाता है, लेकिन इसमें क्या पाए जाते हैं, इसमें बीज पत्रक पाए जाते हैं। तो चना जो है उसमें भ्रूणीय भ्रूण पोषीय बीज नहीं है, ये क्या है, ये इसमें, इसमें पत्रक पाए जाते हैं, ठीक है, और उसी से उनका भोज, उनके बीज को भोजन मिलता है, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि एसीटोन और मिथाइल अल्कोहल के मिश्रण को अलग करने के लिए कौन सी निम्नलिखित तकनीक का प्रयोग किया जाता है? तो आंशिक आसवन, क्योंकि इन दोनों के बीच में क्या है, एसीटोन और मेथिल अल्कोहल के बीच में क्या है, उनके जो वाष्पित होने का जो तापमान रेट है वो बहुत कम है, ठीक है, तो उनको आंशिक आसवन विधि से अलग किया जाएगा, मतलब बहुत ही कम नहीं है, उनको आंशिक आसवन विधि द्वारा अलग किया जा सकता है। मतलब आप उनको गर्म करेंगे और आगे जाके उसे कुछ कुछ ताप पे ठंडा करेंगे तो अलग अलग हो जाएंगे, ठीक है। तो आंशिक आसवन विधि द्वारा उनको अलग किया जाता है, ठीक है, आंशिक आसवन विधि द्वारा अलग किया जाएगा एसीटोन और मिथाइल अल्कोहल को, ठीक है। आसवन विधि का उपयोग वहाँ किया जाता है जैसे जहाँ पर भी दो चीज़ों का मिक्सचर है, दोनों के जो वाष्प में परिवर्तित होने का जो तापमान है, ठीक है, या संघनन का जो तापमान है बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, तो वहाँ आसवन विधि द्वारा किया जाता है। आंशिक वहीं लगाया जाता है जहाँ थोड़ा सा अंतर ज़्यादा हो और उसको हम आराम से दो बर्तनों में आ, अलग कर सके, ठीक है। तो आंशिक आसवन एसीटोन और मेथिल अल्कोहल को अलग करने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं कि आंसू का पीएच क्या होता है। तो ये आंसू जो होता है उसका पीएच सेवन पॉइंट फोर के आसपास होता है, थोड़ा कम थोड़ा ज़्यादा, क्योंकि क्षारीय होता है। जब आपके मुंह में आंसू चला जाता है आपको लगता है नमकीन, तो क्षारीय होता है, तो इसका पीएच जो होता है सात से ज़्यादा ही होना चाहिए, तो सेवन पॉइंट फोर के आसपास होता है, ठीक है। ये दोनों हो नहीं सकते क्योंकि ये अम्लीय हो गए, क्योंकि इस पे सात जो होता है सात के ऊपर जैसे जाते हैं तो कोई चीज़ क्षारीय हो जाती है, सात पीएच से नीचे जाते हैं तो अम्लीय होती चली जाती है, तो ये तो गलत हो जाएगा। Eight point four, seven point eight point five और सेवन पॉइंट फोर में सेवन पॉइंट फोर हमारा सही आंसर है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति विभिन्न उपकरणों को श्रेणी क्रम में जोड़ने के लिए काम में आती है। तो श्रेणी क्रम में अगर आपको किसी को जोड़ना तो हमें संयोजक तार की जरूरत पड़ती है, ठीक है। संयोजक तार के द्वारा हम किसी भी युक्ति को श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। स्विच के द्वारा हम उसको बंद या चालू कर सकते हैं, ठीक है। उसके लिए स्विच लगाते हैं, रेगुलेटर लगाते हैं उसको रेगुलेट करने के लिए, तो तेज और धीम करने के लिए पंखे में आपका रेगुलेटर लगा होता है। फ्यूज पूरे घर का जो लाइट कनेक्शन आ रहा है उसको अलग करने के लिए, उसको काटने के लिए हम फ्यूज का प्रयोग करते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं कि हरे फलों को कृत्रिम ढंग से पकाने हेतु प्रयुक्त गैस है, ठीक है। हरे फलों को यदि आपको कृत्रिम ढंग से पकाना है तो आप एसिटिलीन का प्रयोग करेंगे, ठीक है। एसिटिलीन का प्रयोग करेंगे कृत्रिम ढंग से पकाने के लिए। जब आप कार्बाइड, अपने जैसे आपको आम पकाना है तो आप मार्केट से कार्बाइड लेके आते हैं। कार्बाइड को आप आम जहां आप आम रखा होता है उसी बीच में आप रख देते हैं। आप देखते हैं कि दो दिन में आपका आम पक जाता है। जो कार्बाइड है वो नमी से क्रिया करके एसिटिलीन गैस निकालता है, ठीक है। इसी गैस की वजह से आपका आम पकता है, तो ठीक है। कार्बाइड क्या करता है, जो नमी से क्रिया कर लेता है और एसिटिलीन गैस निकालता है। इसी एसिटिलीन गैस की वजह से क्या होता है, आपका आम पक जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि ट्रांसफार्मर की खोज किसने की थी। तो ट्रांसफार्मर की जो खोज थी वो माइकल फैराडे ने की थी, ठीक है। माइकल फैराडे ने ट्रांसफार्मर की खोज की थी। तो ट्रांसफार्मर की खोज माइकल फैराडे ने की थी। चार्ल्स बैबेज, ठीक है, इन्होंने कंप्यूटर बनाया। ग्राहम बेल ने टेलीफोन बनाया और बेरड ने क्या किया, इन्होंने टेलीविज़न का आविष्कार किया था। तो ट्रांसफार्मर की खोज किसने की थी, माइकल फैराडे ने, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि मकड़ी में श्वसन अंग कौन सा होता है, ठीक है। बुकलंग्स, ठीक है। मकड़ियों में क्या होता है, बुकलंग्स पाया जाता है श्वसन अंग के रूप में, ठीक है। बुकलंग्स इसी के द्वारा वो क्या करते हैं, अपना श्वास अंदर बाहर करते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि हथेली में पाई जाने वाली हड्डी का नाम है, ठीक है। यदि हम अपने कंधे से शुरू करें तो कंधे से यदि हम शुरू करेंगे तो कंधे से नीचे आएंगे कोहनी तक तो ये होता है हमारा ह्यूमरस, ठीक है। उसके नीचे आएंगे तो हमारा रेडियो और अल्ना पाया जाता है, ठीक है। रेडियो अल्ना पाया जाता है, दो हड्डी। इसके नीचे अगर हम आएंगे तो यहाँ छोटी छोटी हड्डियाँ होती हैं, ये आठ हड्डियाँ होती हैं, ठीक है। इसे कहा जाता है कार्पल, जिसे हम गट्टा कहते हैं, ठीक है, कलाई गट्टा। तो इसमें पाया जाता है क्या, कार्पल। और जो जहाँ मूठा बांधते हैं, मूठे में हमारे पाया जाता है मेटा कार्पल। तो हथेली जो होती है यहाँ पे मेटा कार्पल नामक हड्डियाँ पाई जाती हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं कि अस्पताल में निम्नलिखित में से किस विभाग में कैथ लैब पाए जाते हैं, ठीक है। कैथ लैब जो होते हैं वो कार्डियोलॉजी विभाग में पाए जाते हैं, ठीक है। कैथ लैब हमारा कहाँ पाया जाता है, कार्डियोलॉजी विभाग में हमारा कैथ लैब पाया जाता है। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा मधुमेह का लक्षण नहीं है? बहुत प्यास लगना, सांस की कमी, थकान महसूस करना, वजन घटना। इनमें से केवल जो सांस की कमी है ये मधुमेह का लक्षण नहीं है। बाकी प्यास लगना, थकान महसूस होना, वजन घटना, ठीक है, ज़्यादा भूख लगना, ठीक है, यूरिनेशन ज़्यादा होना, ये सब के सब मधुमेह के लक्षण हैं, ठीक है। लेकिन सांस की कमी मधुमेह का लक्षण नहीं है, ठीक है, ये सांस से संबंधित कोई अलग बीमारी होगी। अगला प्रश्न हमारा है कि स्पंज गुहा किस जंतु संघ का विशिष्ट लक्षण है? मतलब स्पंज गुहा किसमें पाया जाता है? तो ये पोरीफेरा, पोरीफेरा जो संघ के एनिमल होते हैं, ठीक है, उनमें स्पंज गुहा पाया जाता है, ठीक है। स्पंज गुहा मतलब छोटे छोटे असंख्य छिद्र होते हैं, उनमें से होके पानी अंदर जाता है उनके शरीर के अंदर, ठीक है, पानी अंदर जाता है और इसी से उनको भोजन, ठीक है, और ऑक्सीजन मिलता है और उनके जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं उसी से बाहर निकल जाते हैं। तो ये होता है स्पंज गुहा पोरीफेरा में पाया जाता है। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सी फसल अगेती झुलसा रोग से प्रभावित होती है? ठीक है, अगेती झुलसा रोग से प्रभावित होने वाली हमारी फसल है आलू, ठीक है, आलू जो होती है अगेती झुलसा रोग से प्रभावित होती है। गन्ने में क्या होता है, लाल सड़ांध नामक रोग हो जाता है, ठीक है। और गेहूं में क्या होता है, जो बाल इसमें स्मट नामक रोग होता है, गेहूं में स्मट नामक रोग होता है। लेकिन आलू में क्या होता है, इसमें अगेती झुलसा रोग हो जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई होती है। यदि आपको अपना पूरा प्रतिबिंब देखना है तो आपकी ऊंचाई का आधा, ठीक है, कम से कम आपकी ऊंचाई का आधा ऊंचाई, व्यक्ति की ऊंचाई की आधी ऊंचाई का आपका दर्पण आपके सामने होना चाहिए, तब आप अपनी पूरा प्रतिबिंब अपने शरीर का आप देख सकेंगे, ठीक है। आपकी ऊंचाई का आधा अगर दर्पण लगा है तो आप उसमें अपने पूरा फिगर देख सकते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि याद यादो नहीं होगा, यहाँ होगा आपका प्याजो, ठीक है, यहाँ होना चाहिए प्याजो। प्याजो के छिलके उतारने पर आंसू आते हैं क्योंकि प्याज निष्कासित करता है, ठीक है। प्याज जो होता है वो सल्फेनिक अम्ल, ठीक है, सल्फेनिक एसिड निकालता है, जिससे हमारी आंखों में क्या होता है, आंसू होता है। सल्फोनिक ना लगाइएगा, ठीक है, सल्फोनिक नहीं, सल्फेनिक, फाफे एक मात्रा फेनिक वाला सल्फेनिक, फेना, ठीक है, ये डिटर्जेंट पाउडर आता है ना, फेना ही लेना, तो इस सल्फेनिक एसिड निकलता है, जिससे क्या होता है हमारी आंखों में आंसू आ जाता है, तो सल्फेनिक एसिड सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि ऑक्सीजन का क्रांतिक ताप कितना होता है? क्रांतिक ताप का मतलब होता है एक ऐसा तापमान जिस अगर वह तापमान कोई भी गैस प्राप्त कर ले तो उस पर आप कितना भी दबाव डालेंगे वो द्रव में परिवर्तित नहीं होगा। तो यदि ऑक्सीजन यदि ऑक्सीजन 118.8 डिग्री सेल्सियस प्राप्त कर लेता है तो आप उसमें कितना भी दबाव डाल देंगे वो द्रव में परिवर्तित नहीं होगा, मतलब वो द्रवित नहीं होगा। तो ऑक्सीजन का क्रांतिक ताप कितना है, 118.8 डिग्री सेल्सियस। इस तापमान पे आप इसको द्रव में परिवर्तित नहीं कर सकते, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। हमारे आज के प्रश्न बस इतने ही थे। आपसे निवेदन है कि यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ आप वीडियो को आप लाइक ज़रूर कीजिएगा।
अपने दोस्तों में शेयर भी करिएगा। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे विनम्र निवेदन है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आगे आने वाली सभी वीडियो का जो लिंक है, मतलब नोटिफिकेशन है, आपको मिलता रहे। चलिए आज विदा लेते हैं आपसे। जय हिंद, जय भारत।